Hello Guys, गाइस आज हम बात करेंगे इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के सिक्स डे यानी कि छठे दिन की। और आज के लेक्चर में, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं छोटे छोटे सेंटेंस किस तरह से इंग्लिश में बनाए जाते हैं बिना किसी वर्ब को, वर्ड्स को याद किए बिना, राइट गाइस। ऑलरेडी मैं एक से पाँच दिन तक का वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। आज ये हम बात करें सिक्स लेक्चर की, राइट। अगर आपका लेवल एकदम जीरो है इंग्लिश में तो भी इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो के एंड तक आप गाइज इंग्लिश में छोटे छोटे सेंटेंस बोलना सीख जाओगे, right. So without wasting your time let's get started. So basically today we will be talking about the present situation. Guys present situation होती है मतलब जिसके वाक्य के लास्ट में क्या आता है, हो, हु आता है, तो उसको हम कौन सा वाक्य बोलते हैं, प्रेजेंट। जैसे कि वह एक अच्छा इंसान है, लास्ट में क्या आ रहा है, है। मुझे बोलना है वह मेरी मित्र है, लास्ट में क्या आ रहा है गाइस, है। तो ये सारे सेंटेंस ये कौन से है गाइस, प्रेजेंट के। तो इन सारे सेंटेंस को प्रेजेंट में मैं कैसे बनाऊंगा, तो प्रेजेंट में मैं बनाने वाला हूं IS AM ARE की हेल्प लेकर, राइट। तो IS AM ARE आखिर में आता कब है, कहाँ है, क्यों है, कैसे है, इसको एक एक करके हम समझने की कोशिश करते हैं। तो गाइस ये जो IS AM ARE है, तो बेसिकली IS AM ARE किस लिए आता है, प्रेजेंट में आता है। और इसको क्या बोलते हैं हम, helping verb, linking verb, to be बोलते हैं इसको। Is कहाँ लगता है, तो मैंने क्लियरली लिख दिया है कहाँ, ही, शी, इट और किसी इंसान का अगर एक नाम होगा, एक वचन होगा तो Is लगेगा। यू, वी, दे के साथ आ लगता है आर, आई के साथ हमेशा क्या लगता है, एम, और बाद में जो बचा वो लिख के सेंटेंस को पूरा कर दो, बन गया सेंटेंस आपका, राइट। मतलब सबसे पहले आप किसकी शुरुआत करोगे गाइस, लेक्चर नंबर वन, डे नंबर फर्स्ट डे को क्या बताया था, नाउन से, जिसके बारे में आप बात कर रहे हो उससे सेंटेंस की शुरुआत करते हो। तो आइए अब हम सेंटेंस को बनाने की कोशिश करते हैं। वह एक अच्छा इंसान है। गाइस ये सेंटेंस प्रेजेंट का है, इतना समझ में आ रहा है मुझे, ओके। अब मैं इसमें बात किसकी कर रहा हूं, वह, वह की बात कर रहा हूं। अब वो या तो लड़की हो सकती है शी, या फिर लड़का हो सकता है ही। तो अब हम बात करते हैं ही की, एक एक करके सारे नाउन का एग्जाम्पल लेते हैं। तो चलो मैंने इस पे मान लिया ही, तो ही लिखूंगा सबसे पहले सब्जेक्ट। अब उसके बाद मुझे क्या लिखना है, IS AM ARE. तो ही के साथ क्या आ रहा है गाइस, तो ही के साथ आ रहा है Is, ही Is. उसके बाद लिखना है मुझे ईटीसी, बच्चा वो लिख दो, तो क्या बनेगा, एक अच्छा इंसान, यानी he is a good person. बन गया मेरा sentence, he is a good person. तो ही को लेके कई सारे सेंटेंस बना सकते हैं, ही के साथ हमेशा इजी लगता है। He is my friend, he is very kind hearted person, he is very you know like hard working student, he is a regular student, he is a very nice guy. मतलब ही के साथ हमेशा क्या लगता है, Is, राइट।
दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, वह मेरी मित्र है। तो कि वह मेरी मित्र है, इसमें बात किसी करो वह की, अब मेरी लिखा है तो ऑफकोर्स क्या होने वाला है, शी। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, शी। ओके गाइस, ही का मतलब भी वह होता है, शी का मतलब भी वह होता है, लेकिन ये बॉय के लिए आता है और ये गर्ल के लिए आता है, बस फर्क इतना सा है। तो यहाँ पे मैं वह मेरी मित्र है, फीमेल की बात कर रहा हूँ, तो क्या लिखूंगा, शी। अब शी के साथ भी क्या आता है helping verb में, बाद में क्या लिखना है, is, तो लिख दो is, she is लिखा। फिर क्या है, मेरी मित्र है, तो मैं लिखूंगा she is my friend, she is my friend, that's it. She is my colleague, she is my best friend, she is my sister, whatever it could be, right. Okay guys, देखो सेंटेंस बन रहा है ना बहुत इजीली, आपको कुछ नहीं करना है। सचिन ठीक है गाइस, इसमें मैं बात किसकी कर रहा हूँ, सचिन की। तो पहले दिन में मैंने ये बताया था जिसकी बात करो उसी से सेंटेंस को स्टार्ट करना है। तो नाम है तो सबसे पहले नाम लिखूंगा, क्या लिखूंगा, सचिन, राइट। ओके, फिर क्या लिखूंगा, सचिन यानी नाम है कोई, is am are, तो सचिन के साथ लिखेगा is, Sachin is fine, Sachin is okay, Sachin is all right, कुछ भी चल सकता है। यह मेरी किताब है। अब गाइज मैं निर्जीव की बात कर रहा हूँ या सजीव की, तो इसमें आएगा निर्जीव किताब, तो आएगा इट। जब भी आप किसी निर्जीव की बात करोगे, निर्जीव नॉन लिविंग थिंग, तब आप क्या लिखोगे, इट हमेशा। और इट के साथ भी क्या आता है, is, तो मैं लिखूंगा it is my book, it is my book. अब इट और इसको मिक्स करते हो तो बनता है इट्स, इट्स माई बुक, दोनों चल सकता है, right. One more example, it is my marker, it is my phone, it is, uh, it is a fan, it is a board, it is a duster. Getting my point guys? So it किस लिए आता है, निर्जीव चीज़ों को बताने के लिए। जब भी मैं बात किसी निर्जीव की करूंगा तो क्या बताऊंगा, इट से, राइट। गाइस मैं सारे नाउन का एक एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ध्यान से सुनना। आज के बाद आपको is am are लगाने में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। मैं मानता हूँ ये बहुत ईजी लग रहा होगा आपको कि सर ये तो बहुत ही, मैंने नहीं बोलते कि नाश्ता पानी है तो सर बहुत ईजी लग रहा है। अरे गाइज मैंने बोला था ना मैं बहुत बेसिक से सिखाऊंगा, क्योंकि आज तक हमको इंग्लिश ना आने का रीज़न क्या है पता है, हमारा बेसिक ही इतना स्ट्रांग नहीं है, हमारा बेसिक ही हिला हुआ है। अगर हमारा बेसिक स्ट्रांग होता ना तो हमको किसी के सामने इंग्लिश बोलने में डर नहीं लगता, हमारा कॉन्फिडेंस लो नहीं होता। आज हम किसी के सामने अगर आप इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हो तो आपको पता है डर लगता है आपको, और डर क्यों लगता है, कहीं गलत ना हो जाए। और ऐसा डर क्यों है कहीं गलत ना हो जाए, क्योंकि आपके दिमाग में चीज़ें फिक्स नहीं है, आपको ये कंसेप्ट नहीं पता है। अगर पता है तो किसी ने बता दिया, आपने मान लिया, बस। आपने खुद का बुद्धि कभी यूज नहीं किया है। क्योंकि अगर आपको खुद को, खुद के कंटेंट पे, खुद के नॉलेज पे भरोसा होता है ना, तो आप चाहे एक इंसान हो या एक लाख इंसान हो, आप नहीं बोलते कि छाती खोल के बोल सकते हो, वहाँ पे आपको डर नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि आपको अपने मटेरियल, आप पे कंटेंट पे भरोसा होता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाइस, स्किप मत करना।
तुम मेरे सहपाठी हो। गाइस तुम मेरे सहपाठी हो, किसकी बात कर रहा हूँ? तुम, तुमको क्या बोलते हैं हम? यू, तो यू, राइट। अब यू के साथ क्या लगेगा? तो यू के साथ लगेगा आर, तो लगा दो यू आर। अब जो बचा हो लिख दो ईटीसी, मेरे सहपाठी यानी my classmate, you are my classmate. बहुत सिंपल जा रहा है गाइस, सब सिंपल हो रहा है, समझ में आ रहा है अच्छे से। अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल की, हम आपके साथ है। क्या इसमें बात किसकी हो रही है? हम आपके साथ है, तो हम, हमारी, तो मैं लिखूंगा क्या, हम के लिए क्या आता है? We, right. सो हम के लिए क्या आता है? वी। अगर आपको सब्जेक्ट पहचानने में अभी भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप डे वन में चले आना वापस, आप वापस फर्स्ट लेक्चर जाके अच्छे से देखो। तो सब्जेक्ट क्या है? वी। अब वी के साथ क्या लग रहा है? तो वी के साथ लग रहा है आर, तो कुछ नहीं करना गाइस, आर लगा दो, सिंपल, we are. अब जो बचा वो लिख दो, आपके साथ क्या बोलते हैं? With you, we are with you, that's it. I am with you, we are your friends, we are your classmates, we are your, we are, you know, we are colleagues, we are students, we are people, we are the citizen of India. Getting my point guys? अब मैंने लिखा है वे मेरे सगे वाले हैं, मतलब रिलेटिव्स है, तो वे के लिए क्या आता है? थर्ड पर्सन है और बहुत सारे हैं, तो अगर एक होता थर्ड पर्सन तो ही या शी आता, लेकिन बहुत सारे यानी क्या आएगा? दे। अब दे के साथ क्या लग रहा है टू बी में? तो दे के साथ लग रहा है आर, तो लगा दो they are. So they are. अब गाइस क्या बचाओ लिख दो, वे मेरे सगे वाले, तो क्या लिखूंगा मैं? They are, मेरे यानी माय, सगे वाले को क्या बोलते हैं? Relatives. They are my relatives, they are my relatives, they are my friends, they are my colleagues, they are my classmates भी हो सकता है, they are my like team members, they are my teachers, they are my society members, they are very good people, right guys. अब लास्ट एक एग्जाम्पल लिखा हुआ वो क्या है? मैं आपका विद्यार्थी हूँ। तो सबसे पहले इसमें बात किसकी कर रहा हूँ? मैं, मेरी, तो सबसे पहले क्या लिखूंगा? आई। अब आई के साथ क्या लगता है? एम। बच्चे बच्चे को पता है आई के साथ हमेशा एम आता है, तो आप क्या लिख दोगे? I am. फिर क्या बचा? बच्चा वो अब लिख दो ईटीसी। क्या हूँ आपका विद्यार्थी, तो I am your student, I am your student sir, I am your teacher, I am your trainer, I am your friend, I am, I am like your father, I am like your brother, right. अगर मुझे ऐसा बोलना है कि मैं आपका भाई हूँ तो I am your brother, राइट। मुझे अगर ऐसा बोलना है मैं आपके फ्रेंड का फ्रेंड हूं तो भी चलेगा, I am your friend's friend या friend of friends, I am your friend's friend, मैं आपके भाई का दोस्त हूं तो I am your brother's friend. मतलब गाइस आई होप आपको ये is am are लगाना कैसे है, किस तरह से। गाइस आपको याद कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला वॉर्मूला याद नहीं करना है। अरे फॉर्मूला याद करने के चक्कर में तो आप इतने साल वेस्ट करके आ गए हो। बारह साल कॉलेज स्कूल में पढ़ा, तीन चार साल कॉलेज में पढ़ा, स्कूल ट्यूशन्स में, क्लासेस में, ऑफलाइन क्लास, एक ऑनलाइन कोर्स लिए, कई बार पेड लिया है, पैसे पे खर्च किए, लेकिन हर बार क्या किया, फॉर्मूला याद ही तो किया है, लेकिन इंग्लिश आया आपको नहीं आया आज भी। तो इस फॉर्मूला याद नहीं करना, फॉर्मूला को सब साइड में रखो, कंसेप्ट समझो। कंसेप्ट क्या कहता है, तो सबसे पहले आपको जिसके बारे में बात कर रहे हो उस इंसान को लेना है, उस नाउन को, चीज को, वस्तु को लेना है जिसके बारे में बात हो रही है। उसके बाद आपको is am are लगा देना है और उसके बाद जो बचा वो लिख दो। तो गाइज ये था हमारा is am are लगाने का बहुत ही टिप एंड ट्रिक्स, बहुत ईजी वे में, राइट गाइज। अगले वीडियो में हम लेके आएंगे यही सिचुएशन पास्ट में किस तरह से डील करनी है। So keep learning and keep sharing our videos. Thank you.